नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका देशी प्रपर्टी युदूप चैनल में मैं आपका दोस्त सचीन आज आपको बहुत सांदर मकान दिखाने बाला हूँ दोस्तों यह मकान है उत्रकंड के सहर बाजपूर में यह जो मकान है इसकी जो दूरी है मैं हाइवे से लग बहुत बाजपूर का मैं मार्केट है उसके बरावर में है उसी मैं मार्केट में अनाज मंडी पढ़ती है अनाज मंडी के जश्ट पीछे की साइड में यह मकान है इस कलोनी का नाम है संजे कलोनी और यह लगवक 1680 स्कार फिट में बना हुआ है तो चलिए हम एक बार जो मैं अब है वहां से इसकी लोकेशन को देख लेते हैं कितना वहां से पढ़ता है तो चलिए हम अभी हम जो वीडियो सुरू करने वाले हैं यह मैं हाइवे से 200 मिटर हम चल के आएंगे फिर हम मकान के अंदर एंट्री करेंगे तो चलिए फ्रेंट सुरू करते हैं तो चलिए फ्रेंट्स पहले इंट्रेंट से बात कर लेती हैं आप सामने देख सकते हैं 30 फुट के फ्रेंट में 10 फुट का गेट दुआ है बलेक कलर में पूरा लोही का गेट है आप देख सकते हैं फ्रेंट कुछ इस पकार का दिखता है और सामने तो फ्रेंट्स हम मैं गेट से अंदर की साइड में चलते हैं आप देख सकते हैं सामने इंटेंस के अंदर एक second इंटेंस और दिया हुआ है इसके अंदर चलते हैं तो आप सामने देख सकते हैं इस प्रकार का कुछ बरामदा है जिसे आप living area भी बोल सकते हैं तो आप देख सकते हैं living area में एक bed पड़ा हुआ है साथ में cooler और cooler dining table और जो TV है वो आप यहाँ पर place कर स सामने की side में आप देख सकते हैं यह bathroom है सामने की side में और इदर की side में kitchen दिया गया है तो हम पहले bathroom को देख लेते हैं दोस्तों यह bathroom काफ़ी लंबा चोड़ा bathroom है आप देख सकते हैं दस वाई आठ का यह bathroom दिया गया है आप देख सकते हैं यह latin bathroom दोनों एक ही में है और इस में कोई gate नहीं दिया गया है दोस्तों ये modular kitchen है इसलिए कोई gate नहीं है आप देख सकते हैं उपर से नीचे तक पूरा जाने के लिए एक separate अलग से शिणियां दी गई हैं दोस्तों ये है इस मकान का पहला बैडरूम काफी बड़ा बैडरूम है आप देख सकते हैं डबल बैड डालने के बाद भाद भी इतनी सारी जगा बच रही है और साथ में तीन अलमारियां है पर डाली हुई है और साथ में सोफा सैट भी डाला हुआ है तो इस परकार का कुछ नजारा यहां पर आपको देखने को मिल रहा है और दिवाल उपर जो कलर है वो अलग अलग परकार से किया गया है उपर की साइड में प्योपी का काम किया गया है तो आप देख सकते हैं इसके साथ है लेटिन बाद रू जो है उसका दरवाजा दिया गया है तो दोनों के लिए एक लेटिन बाद रूम यूज के लिए आ सकता है तो आप देख सकते हैं लेटिन शाइड में ये दिया गया है वाद रूम काफी बड़ा वाद रूम है और इसमें लेटिन भी दी गई है तो आप देख सकते हैं और गया है दोस्तों जैसा कि हम आपको बता चुके हैं यह जो मकान है यह बाजपूर में संजय कोलोनी में पढ़ता है बाजपूर उत्रखंड का एक सहर है काफी सांदार काफी अच्छा सहर है जो नैनिताल के पास में पढ़ता है अगर आप इस मकान को खरीबना चाहते हैं तो यह नंबर पर कॉल कर सकते हैं आप अच्छा